So guys welcome back to another comparison video और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Vivo V29 Pro versus Oppo Reno 10 Pro Plus। इसका मैं Camera test करने वाला हूँ। अगर आप इन दोनों में से कोई कैमरा के लिए फ़ोन बाय करना चाहते हो, एज अ कैमरा आप ज़्यादा यूज़ करोगे, वीडियोस वगैरह शूट करोगे या फिर वीडियोस बनाओगे, फ़ोटोज़ खींचोगे, सेल्फी लोगे, राइट, आपके लिए कौन सा कैमरा अच्छा रहेगा वो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए करते हैं camera test. So let's start now.
तो चलिए देखते हैं अब यहाँ पर vivo V29 Pro है और oppo reno 10 pro plus है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही डिटेल में अगर हम देखें, बहुत ही ध्यान से अगर हम देखें तो यहाँ पर कलर्स में थोड़ा डिफरेंस है। oppo reno 10 Pro जो है वो कलर्स को नेचुरल रखता है, ज़्यादा बूस्ट नहीं करता, और vivo V29 Pro जो है वो कलर को बूस्ट कर देता है, जैसा कि यहाँ पर है। Vivo V29 Pro जो है वो थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ा देता है और oppo reno 10 pro plus जो है वो उसके साथ साथ कॉन्ट्रास्ट को भी बढ़ाता है, तो इसलिए इसके जो कलर्स दिखते हैं वो थोड़े नेचुरल टाइप के दिखते हैं, जबकि vivo V29 Pro जो है वो ब्राइटनेस बढ़ाता है और थोड़ा सा उसको सैचुरेटेड कर देता है ज़्यादा। तो vivo V29 Pro जो है वो यहाँ पर इस तरह से काम कर रहा है। Oppo Reno 10 Pro Plus जो है वो नेचुरल कलर निकाल रहा है। अब आपको अगर नेचुरल अच्छे लगते हैं तो Oppo Reno 10 Pro Plus अच्छा लगेगा obviously. Vivo V29 Pro जो है वो बूस्टेड कलर के कलर्स के लिए है, राइट। तो चलिए अब यहाँ पर हम कुछ फ़ोटोज़ देखेंगे कि फ़ोटो में कितना ज़्यादा डिफरेंस देता है। तो अगर हम फ़ोटोज़ में देखें तो देखिए Vivo V29 Pro, Oppo Reno 10 Pro Plus, अभी यहाँ पर दोनों की फ़ोटो सिमिलर लग रहे हैं, ज़्यादा इनमें फ़र्क नहीं दिख रहा। लेकिन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ vivo V29 Pro की तो इसने येलो कलर को थोड़ा बूस्ट रखा है, जबकि oppo reno 10 Pro ने अच्छा करके रखा है, उसको नेचुरल करा है। और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बूस्ट कर दिया है ग्रीन कलर को, तो इसलिए ज़्यादा डिटेल अच्छी कैप्चर नहीं हो पाई है vivo V29 Pro में। इस फोटो में अगर हम देखें तो इसमें भी ऐसा ही हुआ है। यहाँ पर oppo reno 10 pro plus जो है उसने नेचुरल करके रखा है और ओप्पो और यहाँ पर vivo V29 Pro जो है उसने बहुत ही ज़्यादा ब्राइट कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो यही फ़र्क आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ग्रीन कलर्स को बहुत ही ज़्यादा बूस्ट करता है vivo V29 Pro, और इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर ग्रीन कलर कम है, तो इसलिए फ़ोटो दोनों की अच्छी लग रही है। मुझे यहाँ पर oppo reno 10 pro plus की अच्छी लग रही है, थोड़ी डिटेलिंग ज़्यादा है। Vivo V29 Pro भी यहाँ पर बुरा नहीं है, काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि एक तरफ पचास हज़ार का फ़ोन है यहाँ पर और vivo V29 Pro जो है वो उससे कहीं ज़्यादा सस्ता है। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो vivo V29 Pro है वो अच्छा काम कर रहा है oppo reno 10 pro plus से, क्योंकि यहाँ पर इस फोटो में आप देखोगे तो ब्राइटनेस बहुत ही कम है oppo reno 10 pro plus में, जबकि vivo V29 Pro ने अच्छा काम करा है। यहाँ पर आप देखोगे तो डिटेल, आप देखिए यहाँ पर जो डिटेल का है वो vivo V29 Pro ने अच्छी कैप्चर करी है, क्योंकि इसने ब्राइटनेस बढ़ा रखी है। Oppo Reno 10 Pro Plus ने कम रखी है, क्योंकि इसमें ब्राइटनेस कम है, कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा है, राइट। तो इस तरह से ये इतना फ़र्क आपको देखने को मिलेगा। आप बताइए आपको कौन सा कैमरा अच्छा लगता है। Vivo V29 Pro अगर हम प्राइस को देखें तो बहुत ही अच्छा कैमरा है ये, बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है। Oppo Reno 10 Pro Plus जो है वो पचास हज़ार का है, लेकिन फिर भी इतना अच्छा कैमरा काम नहीं कर रहा है इसका जितना vivo V29 Pro का करता है। तो देखिए अगर आप Vivo v29 pro को भले ही विनर नहीं समझते हैं, लेकिन oppo reno 10 pro plus जो है वो अच्छा तो है ही है, लेकिन vivo v29 pro जो है वो भी अच्छा smartphone है। अच्छे फ़ोटोज़ यहाँ पर निकाले हैं इसने, क्योंकि जो कलर्स वगैरह हैं वो थोड़े से बूस्ट करके रखें कहीं कहीं पर। ज़्यादा बूस्ट, बहुत ज़्यादा बूस्ट अगर कर दिए तभी फ़ोटो ख़राब हुआ है, अदरवाइज़ जो फ़ोटो है वो काफ़ी अच्छा रहा है। बाकी आपको कौन सा कैमरा अच्छा लगा है कमेंट्स में ज़रूर बताना। मेरी रिकमेंडेशन vivo v29 pro है, अगर आप कम बजट है आपका तो राइट, और अगर आप ज़्यादा बजट यहाँ पर है आपका तो oppo reno 10 pro plus जो है वो भी अच्छा smartphone है। So thanks for watching this video.